प्याज की निर्यात बंदी के बाद महाराष्ट्र के नासिक जिले में किसान लगातार सरकार के इस फैसले के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। इन दिनों निर्यात बंद होने से सभी मंडियों में प्याज की आवक बढ़ने लगी है। इसके चलते कीमतों में भारी गिरावट देखी जा रही है, जिससे किसान परेशान हैं। कई मंडियों में दाम एक और दो रुपए किलो रहा गया है। हालांकि अब कुछ मंडियों में दाम में थोड़ा सुधार देखने को मिल रहा है, लेकिन अभी भी किसानों को लागत नहीं मिल पा रही है। पिछले दो से तीन दिनों में प्याज के mandi bhav में उछाल आया है। जहां दो दिनों तक बाजार भाव औसतन नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा, वहीं अब यह बढ़कर एक हजार एक सौ रुपये से लेकर एक हजार दो सौ तक प्रति क्विंटल हो गया है। इस बीच येवला कृषि उपज बाजार समिति एपीएमसी में प्याज का दाम बारह शून्य शून्य रुपये क्विंटल रहा। यहां न्यूनतम कीमत तीन सौ रुपये और औसत दाम एक हजार एक सौ पचास रुपये रहा। हालांकि किसानों का कहना है कि दाम में इतने उछाल से क्या होगा जब उत्पादन लागत बीस रुपये किलो तक पहुंच गई है। जब किसानों को मंडी में तीस रुपये किलो का दाम मिलने लगेगा तब जाकर फायदा मिलना शुरू होगा। अभी जितना दाम मिल रहा है उतने में लागत भी नहीं निकलेगी। वर्तमान में खरीफ सीजन का प्याज खेतों से मंडियों में पहुंच रहा है। खरीफ सीजन के प्याज को र नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसमें सड़न जल्दी लगती है। इसलिए किसान अपने घर पर ज्यादा दिन तक वर्तमान सीजन में निकल रहे प्याज को नहीं रोक सकते। इसीलिए किसान मजबूर हैं प्याज तुरंत बेचने के लिए। इसीलिए मंडियों में आवक भी बढ़ी हुई है। अभी मार्च तक प्याज export बैन का फैसला वापस होने की उम्मीद नहीं है, इसलिए दाम अभी बढ़ने का अनुमान नहीं है। Bureau report, Market Times TV.